Hello friends, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो हम लोग डिस्कस करने वाले लोकोमोटर डिसेबिलिटी और ऑर्थोपेडिक इम्पेयरमेंट। तो लगभग ये दोनों एक ही तरह के डिसेबिलिटी होते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा बहुत अंतर होता है। लोकोमोटर डिसेबिलिटी आपका हो गया फिजिकली हैंडीकैप्ड या यानी कि जो भी फिजिकल आपका विकलांगता होता है, और ऑर्थोपेडिक आपका हड्डियों से संबंधित होता है, जैसे कि आपका मांसपेशी में या जोड़ों में इस तरह का जो विकलांगता होता है उसमें आता है। लेकिन लोकोमोटर आपका ऑर्थोपेडिक के ही अंदर आ जाता है। तो यहाँ पे देखेंगे लिखा हुआ लोकोमोटर विकलांगता का अर्थ है एक जगह से दूसरी जगह जाने में समस्या, यानी पैरों में विकलांगता। उसके बाद है लेकिन सामान्य तौर पर इसे हड्डियों, जोड़ों और मांसपेशियों से संबंधित विकलांगता के रूप में लिया जाता है। यह किसी व्यक्ति के आंदोलनों जैसे चलना, हाथ में चीज़ें उठाना या पकड़ना आदि में समस्या उत्पन्न करता है। इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे चलने फिरने में असमर्थता, शरीर के अंगों का गति करने अक्षमता। विशेष रूप से लोकोमोटर विकलांगता में एक जगह से दूसरी जगह जाने या स्थान परिवर्तन में समस्या, यानी पैरों में विकलांगता या अपंगता जैसी कठिनाई आती है। तो इसका अर्थ हुआ अंगों की गति में प्रतिबंध लग जाना। लोकोमोटर विकलांगता को हिंदी में गतिशील विकलांगता भी कहते हैं। विकलांग व्यक्तियों के अधिकार के लिए भारत सरकार द्वारा आरपीडब्ल्यूडी एक्ट अधिनियम 2016 लाया गया, जिसे 28 दिसंबर 2016 को संसद द्वारा पास किया गया, जिसके बाद 19 अप्रैल 2017 से विकलांग व्यक्तियों को विशेष अधिकार मिला। उसके बाद है आरपी आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के तहत लोकोमोटर विकलांगता के लिए भी विशेष प्रकार की सुविधाएं दी गई हैं। इसके अलावा इस अधिनियम में सभी प्रकार के विकलांग श्रेणियों को भी शामिल किया गया है। लोकोमोटर विकलांगता के कारण क्या है? तो पोलियो हो सकता है, सेरेब्रल पाल्सी, विच्छेदन, रीढ़ की चोट, सिर की चोट, कोमल ऊतकों फ्रैक्चर, पक्षाघात, बौनापन, न्यूरोलॉजिकल स्थिति, गठिया, दुर्घटना, अनुवांशिकता। उसके बाद इसके प्रकार देखेंगे, ऊपरी अंग की लोकोमोटर विकलांगता, निचले अंग की लोकोमोटर विकलांगता, बौनेपन के मामले में लोकोमोटर विकलांगता, रीढ़ की लोकोमोटर विकलांगता, अपंग में लोकोमोटर विकलांगता, रेडियल और उलगार से संबंधित लोकोमोटर विकलांगता। उसके बाद इसमें लिखा हुआ इसका मापन किस तरह से कर सकते हैं। तो लोकोमोटर विकलांगता को मापने के लिए कार्यात्मक सीमाओं और शारीरिक दुर्बलता को मापा जाता है। इसमें व्यक्ति द्वारा गति संबंधित गतिविधियों को कराया जाता है, जिससे उनकी क्षमता और अक्षमता का पता चलता है। उसके बाद है इसका प्रभाव क्या क्या पड़ सकता है। तो दूसरे व्यक्तियों की तरह लोकोमोटर विकलांगता वाले लोग अपने अंगों के सहारे चलने तथा किसी कार्य को करने में सक्षम नहीं होते हैं। लोकोमोटर विकलांगता किसी व्यक्ति को चलने, खड़े होने, चीज़ों को हाथों से पकड़ने की क्षमता को बुरी तरह से प्रभावित करता है, जिससे उन्हें अपने दैनिक जीवन के कार्यों में भी दिक्कत आती है।
उसके बाद है विकलांगता से पीड़ित व्यक्ति के शिक्षा में भी बुरा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि वह अपने मन मुताबिक किताबों को खरीद नहीं सकते, उसे पढ़ नहीं सकते तथा शिक्षा ग्रहण करने के लिए विभिन्न संस्थाओं में भी जाना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे Orthopaedic impairment यानी कि अस्थि बाधिता। तो अस्थि बाधित बच्चे वे होते हैं जिनकी एक या अधिक हड्डियां में दोष आ गया हो या क्षतिग्रस्त हो गई हो, जिससे वो सामान्य बच्चों के साथ शारीरिक कार्य करने में कठिनाई का अनुभव करते हैं। उसके बाद है जैसे हाथ पैर टेढ़े मेढ़े होना, कुछ शारीरिक अंगों का ना होना, जल जाना या टूट जाना अथवा गंभीर रोगों के कारण काम न कर पाना। उसके बाद इसकी विशेषताएं देखेंगे तो शारीरिक दृष्टि से बाधित बालक सामान्यतः मानसिक दृष्टि सामान्य बालकों से अधिक होती है। इनके अंदर एकाग्रता की शक्ति होती है। यह पोलियो तथा अन्य रोगों से ग्रसित हो जाते हैं। अस्थि बाधित बालकों में क्रियाशीलता की कमी पाई जाती है। इनकी प्रमुख समस्या कृत्रिम अंगों में अनुकूलन न होना है। इनकी कठिनाइयों को कम करने के लिए शैक्षिक तकनीकी का उपयोग किया जा सकता है। ये प्राय दूसरों पर आश्रित रहते हैं तथा किसी कार्य को करने में असमर्थ होते हैं। उसके बाद लिखा है इन बालकों को सामाजिक सहभागिता में कठिनाई होती है तथा इनमें विशिष्टता को सहन करने की क्षमता सामान्य बालकों से कम होती है। उसके बाद इसका वर्गीकरण किया जाता है, जैसे कि पाँव फिरा, क्लब फुट, लूले लंगड़े हाथ कटे, एक या इससे अधिक अंगों का लकवा, मस्तिष्क पक्षाघात, मेरुदंड का वक्र होना, विकृत नितंब, मेरुदंड द्विशाखीय मांसपेशीय असमर्थता। और इसका पहचान किस तरह से करते हैं, जैसे कि शारीरिक अंगों पर समुचित नियंत्रण ना होना, साखियों की सहायता से चलना, वस्तुओं को रखने व उठाने में कठिनाई का अनुभव करना। और उसके बाद है लड़खड़ा कर चलना, नकली अंगों की सहायता लेना या उपयोग करना, चलते चलते गिर जाना। और उसका कारण हो सकता है जन्मजात अनियमितता के कारण, दुर्घटना के कारण और बीमारी के कारण। और इसका जो शिक्षा होता है तो उपचार सुविधाएं प्रदान कर, प्रशिक्षित अध्यापक द्वारा शिक्षण कार्य, अभिवृत्तियों में परिवर्तन करके, पुनर्वास योजना बनाकर उन्हें लागू करना, आर्थिक सहायता दिलवाकर, सहायता सामग्री प्रदान कर, समाजीकरण की प्रक्रिया द्वारा और अतिरिक्त कक्षा के सृजन से। तो यही था हमारा Orthopaedic impairment और लोकोमोटर डिसेबिलिटी। इसके बाद आपको दूसरा जो अन्य डिसेबिलिटी रह गया वो करा देंगे। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.